इजराइल ने मंगलवार को लेबनान की राजधानी बेरूत पर जवाबी एयरस्ट्राइक की। इसमें तीन लोगों की मौत हो गई और चौहत्तर लोग घायल हो गए। इजरायली सेना का दावा है कि इसमें ईरान समर्थक आतंकी संगठन हिजबुल्लाह ने एक आतंकी को निशाना बनाया था। बताया जा रहा है कि मारा गया आतंकी हिजबुल्लाह कमांडर हज मोहसिन उर्फ़ फुआद शुकर था। इजरायली सेना ने दावा किया है कि उसके लड़ाकू विमानों ने मंगलवार को बेरूत इलाके में फुआद को खत्म कर दिया है। फुआद के बारे में इजरायली आर्मी ने दावा किया था कि वह गोलान हाइट्स पर हमले के लिए जिम्मेदार था। फुआद की मौत की पुष्टि हिजबुल्लाह और लेबनान दोनों में से किसी ने नहीं की है।